भारत के इतिहास की सीरीज में आज हम लोग वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे। आज हम लोग वैदिक काल पढ़ेंगे। वैदिक काल बहुत ही महत्वपूर्ण और यहाँ से परीक्षा में सवाल आते हैं। प्राचीन भारत के इतिहास की सीरीज में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। बदलती सभ्यता संस्कृति के बीच का ये आधार स्तंभ है। वैदिक काल को हम अध्ययन के दृष्टिकोण से दो भागों में बांटकर पढ़ते हैं। ऋग्वैदिक काल जो 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व, उसके बाद उत्तर वैदिक काल, कहीं कहीं से उत्तर वैदिक काल भी पढ़ते हैं, लेकिन उत्तर वैदिक काल जो 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी, मतलब कह सकते हैं कि 1000 बीसी ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक, ये यूं कह सकते हैं कि 15000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व के मध्य के वैदिक काल या वैदिक सभ्यता को हम दो भागों में डिवाइड जो करते हैं, दोनों का अध्ययन हमारे लिए महत्वपूर्ण है। यहां से परीक्षाओं में सीधे सीधे प्रश्न और सवाल आते हैं। सिंधु सभ्यता के पतन होने के बाद जो नवीन सभ्यता का विकास हुआ, जो नई सभ्यता पनपी, उसकी संपूर्ण जो जानकारी है हमें वेदों से मिलती है। इसलिए इस काल को वैदिक काल कहते हैं और इस सभ्यता को हम वैदिक सभ्यता कहते हैं। इसके जो निर्माता थे वो आर्य माने जाते हैं। आर्य संस्कृत भाषा का शब्द है। आर्य जो है ये संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है श्रेष्ठ। आर्य भाषा सूचक शब्द है। आर्य जो है ये क्या है? भाषा सूचक शब्द है, ये जाति सूचक नहीं है। आर्य भाषा सूचक शब्द है जिसका अर्थ श्रेष्ठ होता है। यह कोई जाति सूचक नहीं है। माने आर्य कोई जाति नहीं थी। कई बार लोग सवाल पूछते हैं कि क्या आर्य कोई जाति थी? जी नहीं। आर्य संस्कृत भाषा का शब्द था जिसका मतलब श्रेष्ठ होता था और यह भाषा सूचक शब्द है, न कि जाति सूचक। आर्य अपने ज्ञान को सुनकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाते थे। जैसे अगर मैं इस सेशन को पढ़ा रहा हूं, आप इसे पढ़ते हैं, अगर नोट नहीं करते, अगर आप इसकी नोट्स नहीं बनाते, तो इस जितना सुनते हैं उसमें याद रहता, कुछ नहीं भी याद रहता, फिर आने वाली पीढ़ी को, फिर वो पीढ़ी उस पीढ़ी को, इस तरह एक दूसरे पीढ़ी को ट्रांसफर करते जाते थे। तो इसमें कहीं ना कहीं अगर मैं पढ़ा रहा हूं और आप पढ़ रहे हैं, बिना नोट्स बनाए दूसरी पीढ़ी को ट्रांसफर करेंगे, तीसरी पीढ़ी, तो कहीं ना कहीं थोड़ी त्रुटियां आ जाएंगी और कहीं कुछ ऐसा ड्राबैक मिल जाएगा, कुछ चीजें भूल जाएंगे, कुछ चीजें आप एड ऑन कर लेंगे, तो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी बहुत त्रुटियां भी मिलती हैं जो आगे चलकर उसको पढ़ेंगे, समझेंगे। क्योंकि जब हम उच्चारण के माध्यम से पहुंचाते हैं।
जब हम रट कर पहुंचाते हैं तो कमियां रह जाती है। ऐसा नहीं हो सकता कि जितना मैं पढ़ाऊं बहू उतना आपको याद हो और आप आने वाली पीढ़ी को पढ़ाएं वही और वो पीढ़ी उस पीढ़ी को पढ़ाए, कहीं ना कहीं एक कमी रह जाती है, एक कमी की जो सेतु होती है वो बन जाती है। तो यहां पर यह जानिए कि आर्य जो अपने ज्ञान को सुनकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाते थे, क्योंकि उन्हें लिपि का ज्ञान नहीं था, उन्हें लिपि का ज्ञान नहीं था। हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। मेरा सवाल आपसे है कि लिपि क्या, स्क्रिप्ट अंग्रेजी में कहते हैं, वैसे आप लिपि का मतलब क्या समझते हैं? देखिए ये मेरे द्वारा निःशुल्क क्लास है आप सभी के लिए, देश हित में, राष्ट्र हित में। वैसे आप हमें जरूर बताइएगा कि लिपि का मतलब आप क्या समझते हैं। माने उस समय लिपि का ज्ञान नहीं था, इसलिए वैदिक साहित्य को हम श्रुति साहित्य कहते हैं। जो वैदिक कालीन साहित्य थे इससे हम क्या कहते हैं? श्रुति साहित्य कहते हैं। कौन से साहित्य कहते हैं? श्रुति साहित्य कहते हैं। अगर आपसे कोई पूछ ले कि भाई इसे श्रुत साहित्य क्यों कहते हैं, तो आप शायद इसका जवाब आसानी से दे पाएंगे। इसलिए वैदिक साहित्य को हम श्रुति साहित्य के नाम से जानते हैं। इसका एक नाम संहिता भी है, इसका एक नाम संहिता भी है। इसका एक नाम क्या है? संहिता। अगर कोई पूछ ले कि भैया संहिता क्या है, तो आप उसका जवाब आसानी से दे पाएंगे। ठीक है, आप उसका जवाब क्या है आसानी से दे पाएंगे कि संहिता क्या होती है। संहिता भी है, माने हम श्रुति साहित्य को, वैदिक साहित्य को हम संहिता के नाम से भी जानते हैं। अब एक सवाल आपके मन में आओ आएगा कि सर हम ये जानना चाहते हैं, ये हम पढ़ना चाहते हैं कि जो वैदिक सभ्यता था ये इसका अध्ययन कैसे करें या कैसे इसका अध्ययन हो सकता है। तो आइए हम लोग जानते हैं कि वैदिक सभ्यता के अध्ययन के साक्ष्य के स्रोत क्या-क्या थे। ये आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं और हम उनमें लेक्चर भी देते रहेंगे और आप साथ ही साथ नोट्स बनाते चलेगा। वैसे इस पूरी पीपीटी को भी हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप हमारी क्लास में इस सेशन को लिखते चलिएगा ताकि आपके पास खुद का नोट्स बनकर तैयार हो जाए। और अगर आपके पास नोट्स नहीं बनकर तैयार हो रहा है तो आप E-Learning With Durgesh से भी नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि क्लास समाप्त होने के बाद। आइए अब हम ये जानते हैं कि ये इस समय जो हमारे सामने समस्या आ रही है उस समस्या को पहले एक दो हाथ कर लेते हैं कि वैदिक सभ्यता के अध्ययन के क्या साक्ष्य थे। माने ध्यान देखना होगा, वैदिक सभ्यता अगर हम यहाँ पे लिख दें, वैदिक सभ्यता के अध्ययन के अध्ययन के अध्ययन के साक्ष्य। अब इसके दो साक्ष्य थे, इसके जो साक्ष्य थे वो दो थे। अब आपके भी मन में आएगा कि सर दो कौन कौन से थे, क्या आप बता सकते हैं कि दो साक्ष्य कौन कौन से थे? बताइए, कोई अगर आपको जानकारी हो तो बताइए। एक पुरातात्विक था, दूसरा साहित्यिक साक्ष्य था। पहला क्या था? पुरातात्विक, पुरातात्विक साक्ष्य था। पहला क्या था आपका? पुरातात्विक साक्ष्य था, ये परीक्षा में पूछा जाता है। दूसरा साहित्यिक साक्ष्य था। दूसरा देखिए साहित्य के साक्ष्य हम लिख सकते हैं या साहित्यिक साक्ष्य भी लिखा जा सकता है। देखिए मेरा है थोड़ा सा बनाने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। साहित्यिक साक्ष्य, ये हैंडराइटिंग भी मेरी थोड़ी सी गड़बड़, इसलिए आप लोग देखते रहेगा लिखते रहेगा। एक था इसमें पुरातात्विक साक्ष्य और दूसरा था साहित्यिक साक्ष्य। पुरातात्विक साक्ष्य में भी तीन प्रमुख हेडिंग आप चाहे तो उसे लिख सकते हैं। एक था चित्रित धूसर मृत भांड। एक क्या था इसमें? चित्रित धूसर मृत भांड। लिखना चाहे तो लिख ले, वरना हम इसमें पॉइंट बनाकर आपके लिए लिख दें। जो लोग भी देख रहे हैं यहाँ पर हम अगर नंबर एक करेंगे तो चित्रित धूसर मृत भांड, चित्रित धूसर मृत भांड, ये परीक्षाओं में खूब ज्यादा पूछे जाते हैं। ये परीक्षाओं में क्या होते हैं? खूब ज्यादा पूछे जाते हैं। चित्रित धूसर मृत भांड था। अब अगर हम देखें दूसरा, ये भी आपकी परीक्षा में पूछ लेते हैं। ये बोगाज काई का अभिलेख, शायद आप लोगों ने पढ़ा होगा बोजा बोगाज काई का अभिलेख, जिसे हम मितनवी अभिलेख कहते हैं। अगर आप लिखना चाहें तो लिख लें, वैसे आपकी मर्जी। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए काफी महत्वपूर्ण है। अगर दूसरी पॉइंट की मैं बात करूं तो बोगाज काई, बोगाज काई ये अभिलेख है, बोगाज काई अभिलेख, इसे एक और नाम से जानते हैं, उसे हम मितनवी, मितनवी अभिलेख। अभी मैं इसके बारे में ही बता देता हूं, बहुत ज्यादा तो नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी अब अपने अध्ययन के लिए देखिए, दिख रहा है ना बोर्ड पे, अब तीसरा नंबर है आपका, इसे कस्सी अभिलेख कहते हैं। क्या कहते हैं? कस्सी अभिलेख, कस्सी अभिलेख। अब एक दो सवाल है, कस्सी अभिलेख अगर इसकी बात करें तो इसका जो ज्ञात हुआ था ये 1600 बीसी या 1600 ईसा पूर्व में। अगर बोगाज, जो बोगाजकाई था ये 1400 बीसी, चौदह सौ बीसी, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो साहित्यिक साक्ष्य हमारा छूटने लगेगा। तो हम लोगों ने देखा कि वैदिक सभ्यता को अध्ययन करने के लिए हम दो प्रकार के साक्ष्य हमारे सामने मिलते हैं या इतिहास में अध्ययन करने को मिलते हैं। इसमें पहला पुरातात्विक साक्ष्य है, दूसरा साहित्यिक सोच। तो पहला हम लोगों ने देखा जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य में चित्रित धूसर मृतभांड। मृतभांड हम लोगों ने कई बार पढ़ा होगा और आपको ज्ञात भी होगा। वैसे मेरा सवाल आपसे क्या है कि मृतभांड क्या होता है? जवाब सभी क्या आना चाहिए, मृतभांड क्या है। ठीक, दूसरा इसमें जो था बोगाज का अभिलेख, जिसे हम मितनवी अभिलेख के नाम से जानते हैं, चौदह सौ ईसा पूर्व में। एशिया के अगर इसमें लिखना चाहे, अगर कुछ हेडिंग बनाना चाहे तो लिख सकते हैं एशिया माइनर, एशिया माइनर जिसे हम तुर्की में, तुर्क में, इसमें खत्री और मितनवी कबीले एवं इंद्र, ध्यान दीजिएगा, एशिया माइनर तुर्की, इसमें खत्री और मितनवी कबीलों एवं इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य वैदिक देवताओं का उल्लेख है, लेकिन इसमें अग्नि का उल्लेख नहीं है। इसमें क्या है? अग्नि का उल्लेख नहीं है। तीसरा जो पूछा जाता है कस्सी अभिलेख के बारे में, ये सोलह सौ ईसा पूर्व में बना। इससे ज्ञात होता है कि ईरानी आर्यों की एक शाखा भारत आई थी। ये सवाल पूछा गया परीक्षा में कि कहां ये पता चलता है कि ईरानी आर्यों की जो शाखा थी, ईरानी आर्य की एक शाखा भारत आई थी, ये कैसे पता चलता है? ये कस्सी अभिलेख 1600 ईसा पूर्व वाले से प्राप्त होता है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से परीक्षा में सवाल आते हैं। अगर आप चाहें तो लिख रहे हैं तो लिख लें, अगर आप चाहते हैं इसकी स्क्रीनशॉट तो स्क्रीनशॉट भी अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। दूसरा जो था, इसे हम बहुत इंपॉर्टेंट रूप से जानते हैं, साहित्यिक साक्ष्य। जब भी साहित्यिक साक्ष्य का नाम आता है तो एक नाम आपके जेहन में आ जाता है जिसका नाम है ऋग्वेद। कितने लोगों ने ऋग्वेद को पढ़ा है या मतलब सुना है ऋग्वेद के बारे में? कमेंट करके जवाब दीजिएगा। हाँ, वीडियो को शेयर कर सकते हैं जो भी लोग इस वीडियो को लाइव पढ़ रहे हैं या देख रहे हैं। इसमें कुल दस मंडल है, पूछा जाता है कितने मंडल हैं? दस मंडल। शायद आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जो लोग भी इसको पढ़ रहे हैं। इसमें कुल कितने थे? दस मंडल थे। मंडल कितने थे? दस। सूक्तियां भी पूछ ली जाती हैं, उसमें सूक्तियां कितनी थी? तो सूक्त जो थे एक हजार अट्ठाईस थे। कितने थे? एक हजार अट्ठाईस सूक्त थे। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, यहाँ दोनों से परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं। तो मतलब हम लोगों ने देख लिया कि साहित्यिक साक्ष्य में हमें जो पहला मिलता है वो ऋग्वेद मिलता है, जिसमें दस मंडल थे, एक हजार अट्ठाईस सूक्त था। पहला दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। लिख रहे हैं अगर नोट कहीं लिख लीजिएगा कि ऋग्वेद में पहला और दसवां जो मंडल था ये बाद में जोड़ा गया और सबसे पुराना सातवां मंडल था। पूछा जाता है परीक्षा में सबसे पुराना मंडल कौन सा था, तो सबसे पुराना सातवां मंडल।
एक सवाल आपके मन में, जहन में आता है कि आर्यों की आगमन की तिथि 1500 ईसा पूर्व मानी जाती है। आर्य भारत में 1500 ईसा पूर्व आए थे, ये कौन मानता है? ये मैक्स मूलर मानते हैं। ये कौन मानता है? मैक्स मूलर मानते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं चाहूंगा कि आप लोग अगर नोट्स बना रहे हैं तो आप इसे लिख लीजिएगा या इसे नोट कर लीजिएगा। एक बार यह भी सवाल आता है कि आर्य मूल निवास क्या है? तो आर्यों के मूल निवास में बड़ा कंफ्यूजन है, अलग-अलग विद्वान अलग-अलग राय देते हैं, सबका अलग-अलग मानना है। तो अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं हेडिंग बनाकर कि आर्यों के मूल स्थान के बारे में विद्वानों में मतभेद है। तो एक हेडिंग बनाइएगा, एक कॉलम बनाइएगा जिसमें आप लिख सकते हैं आर्य मूल निवासी क्या थे, मूल स्थान और मत। ये लिख सकते हैं आप, हेडिंग बना सकते हैं कि आर्यों के मूल स्थान को लेकर विद्वानों मतभेद है, और एक हेडिंग बनाइएगा कि मूल स्थान क्या है, मत क्या है। जैसे आर्य सप्त सैंधव से आए थे, ये कौन मानता है? डॉक्टर अविनाश चंद्र, डॉक्टर संपूर्णानंद मानते हैं। ब्रह्म, ब्रह्मर्षि देश से आए थे, गंगानाथ झा मानते हैं। कश्मीर से आए थे आर्य, एल डी कल मानते हैं। उत्तरी ध्रुव से आर्य आए थे, ये बहुत अभी हाल की परीक्षा में मैंने देखा पूछा था कि आर्य उत्तरी ध्रुव से आए थे, ये किसका मानना था? ये बाल गंगाधर तिलक जी का मानना था। आर्य जो थे वो तिब्बत से आए थे। आर्य कहां से आए थे? तिब्बत से आए थे। तो ऐसा भी मानना था कि आर्य तिब्बत से आए थे। ये कौन मान रहा था? ये दयानंद सरस्वती मान रहे थे। लेकिन आर्य मध्य एशिया से आए हैं। आर्य कहां से आए? मध्य एशिया से आए। ये मैक्स मूलर मानते थे। आर्य मध्य एशिया से आए, मैक्स मूलर मानते थे, और वही मानते थे आर्यों के आगमन की तिथि 1500 ईसा पूर्व है। और शर्मा के, के शर्मा जी थे, वो ये मानते थे कि आर्य जो है हिमालय से आए। कहां से आए? हिमालय से आए। तो आर्यों के जो मूल स्थान था उसका जो सबसे प्रमाणिक मत है वो मध्य एशिया में है। मध्य एशिया में बैक्ट्रिया अथवा आल्पस पर्वत के पूर्वी क्षेत्र में यूरेशिया को माना जाता है। माने आर्यों के मूल स्थान का जो प्रमाणिक स्थान है ना, सबसे प्रमाणिक स्थान, वो मध्य एशिया में बैक्ट्रिया है। जो बैक्ट्रिया अथवा आल्पस पर्वत का जो पूर्वी क्षेत्र जिसे यूरेशिया माना जाता है, वो मैक्स मूलर ने माना है उसे। अब कुछ कॉमन बात आपको जाननी है और कोशिश करना, आप लिख सकते हैं तो लिख लीजिएगा। जैसे ऋग्वेद, जो ऋग्वेद था, ऋग्वेद में एवं ईरानी ग्रंथ, ऋग्वेद एवं एक ईरानी ग्रंथ जिसका नाम जिद अवेस्ता में कई भाषा में समानता मिलती है। माने ऋग्वेद में और ईरानी ग्रंथ जिद अवेस्ता में कई समानता मिलती है। जैसे वैदिक इंद्र।
वायु, ये मित्र अवेस्ता के इंद्र, वायु, मित्र आदि, माने ये जो शब्द है वैदिक इंद्र, वायु मित्र, अवेस्ता इंद्र, वायु मित्र, ये सब जिद अवेस्ता जो ईरान का ग्रंथ है और ऋग्वेद, दोनों में समानताएं मिलती हैं। एक बात और आपको जानना है कि बाइबल में कहा गया है कि संसार की जो रचना हुई है, पूरी दुनिया की जो रचना हुई है, वो 23 अक्टूबर 4004 ईसा पूर्व को मानी गई थी। कब मानी गई थी? लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा, 23 अक्टूबर, 23 अक्टूबर 4004 बीसी। कहां मानी गई है? बाइबल में। कहां पे मानी गई है? ये बाइबल के अनुसार है। किसके अनुसार? ये बाइबल के अनुसार है। कहीं लिखना है तो लिख लीजिएगा, ये बाइबल के अनुसार दुनिया की उत्पत्ति मानी गई है 23 अक्टूबर 4004। लेकिन अगर हम बात करें कि भारत में आर्यों का आगमन सबसे पहले सप्त सैंधव प्रदेश में हुआ था, माने भारत में आर्यों का जो आगमन सबसे पहले सप्त सैंधव प्रदेश में हुआ था। इसके बाद अगला जो पड़ाव था उनका कुरुक्षेत्र, सरस्वती और जो दस दती नदियों के बीच के प्रदेश में थे, जिसे मनुस्मृति में ब्रह्मावर्त कहा गया, जिसे मनुस्मृति क्या कहा गया था? ब्रह्मावर्त कहा गया था। इसके बाद गंगा यमुना दोआब पर कब्जा किया, जिसे ब्रह्मर्षि देश कहा गया, ब्रह्मर्षि देश कहा गया। आगे बढ़ाकर हिमालय एवं जो विंध्याचल के पर्वतों के बीच के क्षेत्र को भी चुना, उसे मध्य हिमालय या मध्य देश पुकारा गया था। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि कई चीजें हमें उल्लेख मिलती हैं। आगे चलकर हम देखते हैं कि बिहार तक आर्य पहुंच गए और इस समूचे क्षेत्र को हम आर्यावर्त नाम रखे। उस संपूर्ण जो क्षेत्र था उसे आर्यावर्त नाम रखा गया। तो कुछ ऐसे की पॉइंट अभी मिलेंगे जो हमको लिखना है, जैसे वैदिक संहिताओं में 31 नदियों का उल्लेख है। जो वैदिक संहिता है उसमें 21 नदियों का जिक्र है। ऋग्वेद के नदी सूक्त में 21 नदियों का उल्लेख है। सबसे महत्वपूर्ण नदी सिंधु सबसे ज्यादा बार उल्लेखित है। सबसे पवित्र नदी सरस्वती है, इसे नदी तमा माने नदियों की माता कहा गया, माने सरस्वती को नदी तमा नदियों की माता कहा गया है। गंगा का एक बार और यमुना का 3 बार उल्लेख हुआ है। आगे हम इस सेशन में, सीरीज में कुछ नदियों के जो नाम हैं हम उसे पढ़ेंगे और ये जानेंगे किन किन नदियों के नाम क्या-क्या थे। जैसे गोमल गोमती नदी को कहा गया, प्राचीन नाम उसका गोमल था और आज का नाम गोमती है। आज का जो गंडक है उसे प्राचीन नाम उसका सदानीरा था। झेलम का प्राचीन नाम वितस्ता था। चिनाब का प्राचीन नाम आस्किनी था। और घग्गर, रच्छी, चित्तक, जिसे आज हम घग्गर नदी कहते हैं, रच्छी नदी कहते हैं, चित्तक नदी कहते हैं, उसका पुराना नाम सरस्वती था, ध्वजदत्ती था। आज का जो सिंध नदी है, इंडस रिवर, उसका पुराना नाम सिंधु नदी था। ब्यास का विपासा, रावी का परुषणी। तो इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि ब्यास का विपासा, रावी का परुषणी, झेलम का वितिस्ता, चिनाब का अस्कनी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है, सिंध का सिंधु, गोमती का गोमल, सदानीरा जो था गंडक का नाम था। नदी सूक्त में वर्णित पहली नदी गंगा। नदी सूक्त में जो सबसे पहली नदी है वो गंगा है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो नदी सूक्त है उस नदी सूक्त में ऋग्वेद के सबसे जो पहली नदी वर्णित है वो गंगा नदी और सबसे अंतिम नदी गोमल है, जिसे आज का हम गोमती नदी कहते हैं। अब हम इस सेशन के स्लाइड पे चलते हैं ताकि हम आपको स्लाइड के माध्यम से अन्य चीजों को बता सकें और समझाने का प्रयास करें। अब यहां पर हम और आप देखेंगे कि जो वैदिक काल था, जो वैदिक सभ्यता था, ये जो वैदिक सभ्यता है ये 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व तक फैला है, जिसे हम दो भागों में बांट कर रखे हैं, दो भागों में से हम पढ़ रहे हैं। इसमें अगर हम ध्यान देंगे तो 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व, 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व, फिर 1000 से लेकर 600 ईसा पूर्व, जैसा कि मैंने बोर्ड पर लिखा हुआ था अभी। भारत के उत्तर पश्चिम भाग में आर्य लोगों के प्रवास के साथ ये शुरू हुआ था। आर्य मूल रूप से मैदानी क्षेत्र भारत ईरानी क्षेत्र में रहते थे। वे इंडो आर्यन भाषा संस्कृत बोलते थे। ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है आपकी परीक्षा में। आप चाहे स्क्रीनशॉट करते चले या आप इसे नोट्स बनाते हुए आगे बढ़े, लेकिन इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा। अब यहाँ पर इस डायग्राम को ध्यान से देखिएगा, आगे जब हम लोग पढ़ेंगे तो इसके बारे में हम लोग और अच्छे से जान पाएंगे, जैसा कि मैंने ऊपर भी आपको बता रखा था या ऊपर मैंने भी आपको समझा रखा था, ठीक है। इसलिए परेशान होने की बात नहीं है, कुछ नए नए तथ्य मिलेंगे। हम लोगों ने वैदिक साहित्य के बारे में पढ़ा था, हम लोगों ने पढ़ा था वैदिक साहित्य। वैदिक साहित्य अपनी संहिता में चारों वेदों का उल्लेख करते हैं। कितने का? चारों वेदों का उल्लेख करते हैं। कितने का? चारों वेदों का उल्लेख करते हैं। इसमें दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है स्मृति और श्रुति। स्मृति क्या है? एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है याद रखना। स्मृति का मतलब होता है याद रखना, और श्रुति का मतलब क्या होता है? तो ये वैदिक काल के, ध्यान दीजिएगा, ये आपके सामने कुछ वैदिक साहित्य में श्रुति एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब होता है सुना गया, स्मृति और श्रुति। अब इसमें भी हम लोग देखेंगे श्रुति की रचना सांसारिक संतों द्वारा सुनी और प्रसारित की गई थी। श्रुति की रचना, जो श्रुति थी, ध्यान दीजिएगा, यह एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब है सुना गया, माने श्रुति की रचना सांसारिक संतों द्वारा सुनी और प्रसारित की गई थी। श्रुति जो साहित्य है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण, आरण्य और उपनिषद, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इन्हें स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, इन्हें लिख सकते हैं, वैसे आपकी मर्जी। अब हम लोग ध्यान देंगे यहाँ पर चार वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये चार वेद यहाँ पर आपके सामने दिख रहे हैं और इन वेदों को भी हमें पढ़ना है क्योंकि वैदिक साहित्य के सबसे प्रमुख अध्याय में से एक आते हैं। अब हम जानते हैं वेद क्या है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि वेद क्या है। वेद शब्द विद धातु से बना जिसका अर्थ होता है जानना। चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। हम लोग को जो सबसे पहले पढ़ना है उसका नाम है ऋग्वेद। यह सबसे पुराना वेद है। यह क्या है? सबसे पुराना वेद है। ऋग्वेद शब्द का अर्थ होता है ज्ञान की स्तुति, ज्ञान की स्तुति करना। ऋग्वेद की जो रचना है ये 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व के मध्य मानी जाती, माना जाता है कि यह 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी के बीच ऋग्वेद की रचना हुई थी। ऋग का मतलब होता है छंदों या चरणों से युक्त मंत्र, माने ऋग का मतलब होता है छंदों या चरणों से युक्त मंत्र। एक ऐसा वेद, ऐसा ज्ञान है जो ऋचाओं में बंधा है। किसमें बंधा है? ऋचाओं में बंधा है, जिस कारण इसे हम ऋग्वेद कहते हैं। ऋग्वेद में कुल 10 मंडल, ऋग्वेद में कुल 10 मंडल है। कितने मंडल है? 10 मंडल है। 1028 मंत्र है जिसे सूक्त कहा जाता है। इसमें 10,600 श्लोक है। कई बार इसमें 10,580 मंत्र श्लोक कहा जाता है जिसे लगभग 600। इसमें नौवां और दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया, नौवां दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया, जिसे हम क्षेपक कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षेपक। अगर सवाल आपकी परीक्षा में आ जाए कि क्षेपक क्या होता है, तब क्या बताएंगे? क्षेपक क्या होता है?
माने छेपक का मतलब ये होता है कि नौवां दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया, जिसे हम छेपक कहते हैं, क्योंकि ऋग्वेद में कुल दस मंडल है, एक हजार, दस हजार छह सौ लगभग दस हजार पांच सौ अस्सी मंत्र है, एक हजार अट्ठाईस सूक्त है, जिसे हम छेपक कहते हैं। ग्यारह बाल खिल है, कितने? ग्यारह बाल खिल हैं, ग्यारह बाल खिल है। ये परीक्षाओं में पूछा जाता है, लिखना चाहे लिख लीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। बाल खिल लिखिए या बाल खिल लिखिए, बाल खिल्ले लिखिए या बाल खिल भी कह सकते हैं। ग्यारह बाल खिल्ले जो सूक्तों के अंतर्गत आते हैं। दो से सातवां मंडल प्राचीन एवं प्रमाणिक है, जिसमें सातवां सबसे ज्यादा प्राचीन है, माने दूसरा और सातवां, दो से सातवां मंडल क्या है? प्राचीन है, जिसमें सबसे प्राचीन मंडल जो है वो सातवां मंडल है। सातवें मंडल को हम देव मंडल कहते हैं। दो से सातवें मंडल को वंश मंडल व देव मंडल कहते हैं, जो आपके परीक्षाओं में खूब ज्यादा पूछे जाते हैं। आगे हम लोग देखेंगे, इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा आप लोग। ऋग्वेद के जो मंडल है, ऊपर मैंने आपको बताया, ऋग्वेद के जो मंडल है, पहला और दसवां मंडल सबसे नया और सबसे लंबा है। पहला सबसे नया और सबसे लंबा अगर देखा जाए, दसवां मंडल जो है सबसे नया है, जो कई बार आपके परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। तो हम लोगों ने देखा कि जो ऋग्वेद में पहला दसवां मंडल सबसे नया और सबसे लंबा मंडल है। मंडल दूसरा से सातवां मंडल, मतलब दो से सातवां मंडल सबसे पुराना और सबसे छोटा भी है। मंडल तीसरा, इसमें गायत्री मंत्र शामिल है। तीसरे मंडल में क्या है? गायत्री मंत्र शामिल है। अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो शायद आप इसे लिख सकते हैं, इसे समझ सकते हैं। कैसे? वेद त्रयी, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद को क्या कहते हैं? वेद त्रयी कहा जाता है। मंडल जो है ऋषियों के नाम को समर्पित है। ध्यान दीजिएगा, मंडल जो है वो किसको? ऋषियों के नाम, मंडल माने ऋषियों के नाम जिनको समर्पित है। जैसे जो दूसरा मंडल है ग्रीष्मद इंद्र देवता को, तीसरा मंडल विश्वामित्र, किसको समर्पित है? विश्वामित्र को, जिसमें गायत्री मंत्र है। चौथा मंडल वामदेव को समर्पित है, जिसमें कृषि संबंधी प्रक्रिया है। पांचवा जो मंडल है अत्रि ऋषि को समर्पित है। छठा मंडल जो है ये भारद्वाज ऋषि को समर्पित है। सातवां मंडल वरिष्ठ वशिष्ठ मंडल, इसे वशिष्ठ मंडल कहते हैं, सॉरी सातवें मंडल को हम वशिष्ठ मंडल कहते हैं। कौन सा मंडल कहते हैं? वशिष्ठ मंडल। लिखना चाहे लिख लीजिएगा, ये वशिष्ठ को समर्पित है। यहां से परीक्षा में प्रश्न पूछ लिया जाता है। और अच्छा, वशिष्ठ, वशिष्ठ को समर्पित है। इसमें दस राजाओं की लड़ाई का वर्णन है, माने दस राज्य युद्ध का। इसमें दस राज्य युद्ध का वर्णन है। किसमें? सातवें मंडल में, सबसे पुराना मंडल है, वशिष्ठ को समर्पित है। आठवां मंडल जो है ये कर्ण और आंगिरस वंशी का वर्णन है। इसमें विदुषी स्त्रियों के नाम लोपमुद्रा, घोषा, अपाला, आत्रेय, विश्वारा आदि शामिल हैं। जो नौवां मंडल था सोम देवता को समर्पित है। अब कहेंगे सर पहला दसवां मंडल किसको समर्पित है? क्या आपके मन में आया कि पहला दसवां मंडल अब तो बताया ही नहीं। पहला देवताओं, पहला दसवां मंडल जो है देवताओं और ऋषियों की विविधता का वर्णन है। दसवें मंडल में वैवस्वत मनु का उल्लेख है, वैवस्वत मनु का उल्लेख मिलता है। तो हम लोगों ने यहां पर देख लिया कि ऋग्वेद के प्रमुख मंडल से किस प्रकार किसका संबंध परीक्षा में पूछ ले जाते हैं। अगर आप मैं जो बता रहा था लिखते चलेंगे तो आपका खुद का नोट्स भी बनकर तैयार होगा। पहला जो मंडल था, अगर अगर हम बात करें ऋग्वेद के प्रमुख मंडलों के प्राप्त विवरण का अगर देखें तो जो पहला मंडल था च्यवन ऋषि को पुनः युवक प्रदान किए जाने का वर्णन है। जो पहला मंडल है उसमें च्यवन ऋषि को पुनः यौवन प्रदान किए जाने का वर्णन, यौवन उन्हें पुनः प्रदान करने का च्यवन ऋषि को। विश्वला नामक महिला का उल्लेख है जिसमें युद्ध में भाग लिया, जिसका पैर कट जाने पर अश्विन देवता ने धातु का पैर दिया। तो कहीं ना कहीं ये आपके परीक्षाओं के लिए भी काफी हद तक उपयोगी भी है। तो यहां पर आप ऋग्वेद देख पा रहे हैं जो आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो अब हम लोगों ने देख लिया ऋग्वेद के मंडल। नौवें मंडल में ये सोम को समर्पित है, ऊपर मैंने आपको बता दिया। मंडल था इसमें पुरुष सूक्त, नासदी सूक्त शामिल है। महत्वपूर्ण मंत्र सूक्त में पुरुष, नासदिया, विश्वकर्मा, हिरण्यगर्भ, अक्ष, यम यमी संवाद।
चलिए, तो यहां पर ऋग्वेद में कुछ महत्वपूर्ण चीजें हम लोगों ने पढ़ ली, कुछ महत्वपूर्ण चीजें हम लोगों ने जान ली। जो वंश मंडलों का आरंभ अग्नि की स्तुति होता में होता, माने जो वंश मंडलों का आरंभ अग्नि की संस्तुति से होता था। ऋग्वेद में कुल पांच शाखाएं हैं। वर्तमान में उपलब्ध, कई बार पूछे कि कौन उपलब्ध है कौन अनुपलब्ध है। साकल संहिता है, वास्कल संहिता है, आस्वालन संहिता है, शंखापन संहिता है, मांडुक्य संहिता है, ये सब उपलब्ध है। तो अभी भी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कई चीजें मिलती है। जैसे मूल वैदिक साहित्य क्या है, सामान्य साहित्य क्या है। अगर उसको लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा, वैसे मैं लिखवा दे रहा हूं कि आपके काम आ जाएगा। तो जो लोग भी देख रहे हैं, जैसे अगर मैं लिखना चाहूं तो एक चीज मिल जाएगा कि मूल वैदिक साहित्य कौन से हैं। मूल वैदिक साहित्य, मूल मूल वैदिक साहित्य। अगर मूल वैदिक साहित्य की बात करें तो कुछ नाम आपके जहन में आ रहे हैं। वेद, कई बार परीक्षा में पूछे तो वेद कितने हैं, तो वेद आपके चार, जानते रहिएगा। ब्राह्मण कितने हैं, अगर ये ब्राह्मण पूछ लिया परीक्षा में आते हैं आठ। आरण्य कितने हैं, ये भी आप जानते हैं, ये भी परीक्षा में पूछता है, सभी लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। ये कितने हैं, आरण्यक छह। उपनिषद कितने हैं, इसे और किस नाम से जानते हैं, जरा कमेंट में बताएं, इसे और किस नाम से जानते हैं। 108। वेदांत कितने हैं, 108। तो हम लोगों ने देखा कि जो मूल वैदिक साहित्य है उनकी संख्या चार है, वेद चार है, ब्राह्मण आठ है, आरण्यक छह है, उपनिषद 108 इसे वेदांत कहते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हम अगर बात करें तो कुछ और चीजें हमें पढ़ने को जानने को मिलती है। सामान्य साहित्य क्या है, वैदिक काल की सामान्य साहित्य। अब हम देखते हैं सामान्य साहित्य में क्या-क्या चीजें हम लोग को पढ़ने को, क्या-क्या चीजें यहां से जानने को मिलती है। अगर हम सामान्य साहित्य की बात करें, इसमें सबसे पहले वेदांग आता है। क्या आता है, वेदांग। वेदांग कितने, कोई कमेंट कर बता सकता है? वेदांग, दर्शन, वेदांग कितने कमेंट कर बताइएगा, छह। दर्शन कितना है, छह। माने वेदांग भी छह है, दर्शन भी छह है। सूत्र साहित्य कितने हैं?
सूत्र साहित्य। उसके बाद महाकाव्य पूछे जाते हैं। महाकाव्य क्या है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, महाकाव्य कितने हैं? महाकाव्य कितने हैं? दो है। दोनों के नाम कोई बता सकता है? दोनों महाकाव्य के नाम। पुराण कितने हैं? कोई बता सकता है पुराण कितने हैं? दोनों के नाम आपको बताना। पुराण कितने हैं? अट्ठारह। उसके बाद स्मृतियां पूछी जाती है। स्मृतियां कितनी हैं? कितने लोग स्मृतियां बता सकते हैं? मुख्य रूप से सात है, मुख्य रूप से। तो यहां से हम लोगों ने देखा कि ये आपके लिए महत्वपूर्ण है कि मूल वैदिक साहित्य जो है वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद है, और सामान्य साहित्य में वेदांग, दर्शन, सूत्र साहित्य, महाकाव्य, पुराण और स्मृतियां हैं, जो प्राय आपके परीक्षा में पूछ ली जाती है। ब्राह्मण ग्रंथ, उसका पुरोहित भी होता है। तो हम लोगों ने एकदम अच्छे से पढ़ लिया। तीसरे मंडल में मैंने पढ़ाया था और मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि तीसरे मंडल में क्या चीज आपको पढ़ने जानने को मिली थी। ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय कौशिकी है, तैतरी शतपथ है, पंचविश तांडव है, जैमिनी, संडविश और गोपथ है। ऐतरेय कौशिकी की पुरोहित होत्र है, तैतरी शतपथ का अध्वर्यु है, पंचविश तांडे कहते उद्गाता है और गोपथ का ब्रह्मा है पुरोहित, ये पूछा जाता है। और मैं चाहूंगा जो जो चीज पूछने वाली चीज है वो आपको लगभग लगभग रटी रहे। अच्छा, गायत्री मंत्र का उल्लेख किस मंडल में था, क्या बता सकता है? तीसरे मंडल में था। किसमें? तीसरे मंडल। इस मंडल को हम दृष्टा विश्वामित्र है। सातवें मंडल जो था, कई बार पूछ लिया जाता है सातवें मंडल से, अगर आपको कुछ याद हो तो आप मुझे जरूर बताइए सातवें मंडल के बारे में आप क्या जानते हैं। सातवें मंडल के मंडुक सूक्त में शिक्षा पद्धति का जिक्र किया गया है कि गुरुकुल में छात्र मेढक की तरह तराटे थे, टटराते थे। मतलब यह था कि उस समय जो शिक्षा पद्धति थी, गुरु बोलता शिष्य उसे याद करते थे, माने मौखिक पद्धति थी। शिक्षा की पद्धति क्या थी? मौखिक थी। ये जिसका जिक्र ऋग्वेद के सातवें मंडल में किया गया। किस मंडल में? सातवें मंडल में किया गया। जो आठवां मंडल था उसमें क्या था?
मतलब ऋग्वेद की रचना में कुल 21 महिलाओं ने भाग लिया है, जिसमें प्रमुख अपाला, घोषा, विश्वरा, सर्पमुख, लोपामुद्रा थी। 21 महिलाओं ने, ये पूछा जाता है आठवें मंडल में। नौवां मंडल क्या है? ये कर्म आधारित वर्ण व्यवस्था का पता चलता है कि मैं कवि हूं, मेरी माता आटा पीसने वाली है, मेरे पिता वैद्य हैं, अर्थात कोई भी व्यक्ति कोई पेशा चुनने के लिए स्वतंत्र था। माने जो नौवां मंडल था ना ऋग्वेद का, इसमें कर्म आधारित वर्ण व्यवस्था का पता लगता है कि मैं कवि हूं, मेरी माता आटा पीसने वाली है, मेरे पिता वैद्य हैं, कोई व्यक्ति कोई भी पेशा चुनने के लिए स्वतंत्र। ये ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा स्पष्ट होता है। जो दसवां मंडल था, ये प्राचीनतम उल्लेख इसी मंडल में मिलता है कि भारतीय इतिहास में शूद्र वैष्णव की प्रथम बार चर्चा भी मिलती है। तो कहीं ना कहीं जो ऋग्वेद था ये आपकी परीक्षा के लिए काफी हद तक उपयोगी और महत्वपूर्ण भी था। विराट पुरुष के मुख से ब्रह्म ब्राह्मण, भुजा में क्षत्रिय, जंघा में वैश्य और पैर में शूद्र थे। ये आपने एक चित्र भी देखा होगा। तो इस तरह से सवाल भी परीक्षा में कई बार आए हैं और कई बार पूछ लिए जाते हैं। तो वेद कितने लोगों ने देखा कि वेद जो चार थे, उन चारों वेदों में वेद, लेखन का प्रकार, पुरोहित, ये पूछ लिए जाते हैं। तो कोई इसे बता सकता है या हम बताने का प्रयास करें? जो भी लोग देख रहे हैं, अगर वेदों की मैं बात करूं तो कितने ऐसे लोग हैं जो इसके बारे में हमें बता सकते हैं? जो वेद थे वे चार थे। उन वेदों के बारे में अगर लिखना है तो लिख लीजिए, वैसे आप लोग सभी लोग जानते हैं ऋग्वेद। ऊपर मैं काफी देर से ऋग्वेद की चर्चा कर रहा था, और ये ऋग्वेद किसमें थे? पद्य में है। ये ऋग्वेद किसमें है? पद्य में है। उसके बाद जो दूसरा वेद है यजुर्वेद, यहां से परीक्षा में सवाल आते हैं, इसलिए आप लोग इसे चाहें तो लिख सकते हैं। आप यजुर्वेद किसमें था कोई बता सकता है? पद्य में और वह गद्य। अब तीसरा जो वेद था उसका क्या नाम था? सामवेद। फिर लास्ट वाला क्या था? अथर्ववेद। तो जो सामवेद था वह किसमें था? ये पद्य रूप में था। ये आंशिक आंशिक गद्य रूप में। कई बार यहां से भी सवाल आते हैं, अगर आप चाहें तो पढ़ लें। मतलब ऋग्वेद पद्य में, यजुर्वेद पद्य और गद्य दोनों में था, सामवेद पद्य में था, अथर्ववेद आंशिक गद्य में था। ऋग्वेद में ये जो वेद था उन लोगों ने लिख लिया। अब यहां पर एक बात और है कि इसका ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, इसका ये पूछ लिया जाता है ब्राह्मण ग्रंथ। कई बार ब्राह्मण ग्रंथ के बाद पुरोहित पूछ लिया जाता है। तो ऋग्वेद का जो ब्राह्मण ग्रंथ है ऐतरेय कौशिकी है, जिसका पुरोहित होत्र है, ऊपर भी मैंने बताया था। यजुर्वेद जो है पद्य और गद्य में लिखा गया है, जिसका ब्राह्मण ग्रंथ तैतरी शतपथ, अधर्वी इसके पुरोहित थे, अधर्यु इसके पुरोहित थे। सामवेद पद्य में लिखा गया था। पंचवीस टांडय, कहीं के जैमिनी, संतविश उद्गाता, इसके जो पुरोहित थे उद्गाता थे। अथर्ववेद आंशिक रूप से गद्य में लिखा गया जैसा कि मैंने ऊपर बताया। इसके ब्राह्मण ग्रंथ गौपथ थे और इसका पुरोहित ब्रह्मा थे, अथर्ववेद का। अब यहां तक किसी को अगर कोई सवाल हो तो पूछ सकता है, वरना हम लोग आगे चलें। अब यहां से एक छोटा सा टॉपिक हम लोग लेकर पढ़ेंगे कि आर्यों की सभ्यता कैसी थी, आर्यों की परंपरा, जीवन का आधार। माने अब हम लोग छोटी सी हेडिंग डालेंगे, आर्य क्या थे। क्या आपके मन में ऐसा आया आर्य, आर्य थे क्या? दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है, चमक आ रही होगी। आर्य, अब हम लोग क्या देखेंगे? आर्य। हम लोग आर्य के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। वैसे मैं एक नए पेज से मुझे पढ़ना चाहिए ना, आप लोगों ने बताया ही नहीं। आर्य, आर्य पढ़ना है। हम आर्य के बारे में क्या पढ़ने जा रहे हैं? क्या आपके मन में आया कि हम आर्य के बारे में क्या पढ़ेंगे? अब यहां पढ़ेंगे हम आर्यों की सभ्यता। हम पढ़ेंगे आर्यों की सभ्यता, आर्यों की परंपरा, आर्यों की परंपरा ये भी पूछ लिया जाता है कई बार। जीवन का आधार, आर्यों की, अच्छा आर्यों का था ये, फिर आर्यों का, तो यहाँ पे आर्यों लगा लीजिएगा, आर्यों की संस्कृति। देखिए चलो नोट्स के लिए बारे में मैसेज कर रहे हैं। देखिए नोट्स के लिए आप E-Learning With Durgesh ऑफिस का नंबर है, इस पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे सभी नोट्स आपको मिल जाएगी E-Learning With Durgesh की। मेरी क्लास आप सभी के लिए निःशुल्क देश हित में राष्ट्रहित में है। और E-Learning With Durgesh का ऐप भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। वहाँ पे सभी एनसीईआरटी की जो नोट्स है वो भी मिल जाएगी और आप प्राप्त भी कर सकते हैं। एनसीईआरटी की नोट्स सभी छह से लेकर बारह तक हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में, हिस्ट्री की भी नोट्स मिल जाएगी आपको पूरा एनसीईआरटी की। तो जब हम आर्य की बात करते हैं तो आर्य के नाम आते ही हमारे जीवन में बहुत सारे बहुत सारे नाम मन में आने लगते हैं। तो आज हम लोग उसी आर्य को पढ़ने, उसी आर्य को समझने का प्रयास कर रहे हैं। आर्यों के जीवन का जो मुख्य आधार था, यहाँ पर हमने लिखा है ना कि जीवन का मुख्य आधार, तो आर्यों के जीवन के जो मुख्य आधार था वो पशु थे, वो पशुचारण थे। उनकी जो अर्थव्यवस्था में नगरीय जीवन की जो सभ्यता थी वो शून्य थी। वो ग्रामीण सभ्यता से पहले जो सभ्यता थी कैसी थी? ग्रामीण सभ्यता थी। आर्यों का मुख्य पशु गाय था, जिनका ऋग्वेद में लगभग एक सौ छिहत्तर बार जिक्र हुआ है। उनका जो पालतू पशु कौन क्या था? गाय, जिसका जिक्र ऋग्वेद में एक सौ छिहत्तर बार हुआ, एक सौ छिहत्तर। गाय सबसे पवित्र पशु था, संपत्ति का मुख्य आधार भी गाय था, गाय थी, इसलिए युद्ध का कारण भी गाय थी। माने आर्यों के समय युद्ध का जो कारण था वो भी गाय थी, वो भी क्या थी? गाय ही थी। गायों के लिए होने वाले युद्ध के लिए गविष्ट जैसे शब्दों का प्रयोग किया। कौन सा? गविष्ट, लिख लीजिएगा गविष्ट। ये बहुत बार परीक्षा में पूछी गई। गविष्ट मतलब गायों के लिए युद्ध, गायों के लिए युद्ध, गविष्ट। गाय के बांधने के स्थान को गोत्र कहा गया, एक शब्द था गोत्र, माने गाय को बांधने वाला जो स्थान था उसे गोत्र कहा गया। पुत्री को दोहिता कहा गया, अर्थात गाय को दोहने वाला, क्या? दोहिता। लिख लीजिएगा सभी लोग, दोहिता किसे कहा गया? पुत्री को, माने गाय को दुहने वाली, गाय को गाय को दुहने वाली, दुहिता कहा गया। क्या कहा गया? दुहिता कहा गया। तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने देखा कि आर्य किस प्रकार हमारे लिए उपयोगी थे। आर्यों के बारे में हम लोगों ने देखा गविष्ट माने गायों के लिए युद्ध होता था, मतलब मुख्य संपत्ति थी वो भी गाय थी। समाज का जो मुख्य अपराध था वो भी गाय था, वो भी गाय थी। समाज का जो मुख्य अपराध वो भी गाय था, गाय थी। क्यों? क्योंकि गायों की चोरी होती थी और जो पशुओं को चुराते थे उन्हें पड़ी कहा जाता था। एक शब्द आपको मिलेगा पड़ी। पड़ी माने पशु चोर, पशु चोर माने गाय चोर, गाय चोर को पड़ी कहा जाता था। एक शब्द इसमें आता था सतगाय। सतगाय क्या था? कुछ जानना या बताना चाहेगा सतगाय क्या था? माने मनुष्य के जीवन की कीमत सौ गायों के बराबर है। मनुष्य के जीवन की कीमत सौ गायों के बराबर है। एक लाइन हमने लिखा था कि उनके जीवन का आधार क्या था। तो आर्यों के जीवन का जो मुख्य आधार था वो पशुचारण था। वो अर्थव्यवस्था भी उनकी पशुचारण ही थी। मतलब इसका मतलब यह है कि आर्यों को कृषि का ज्ञान नहीं था। आर्यों का जो कृषि का ज्ञान अगर हमें पूछ लिया जाए, आर्यों को कृषि का ज्ञान, कृषि ज्ञान, कृषि ज्ञान नहीं था। आर्यों को कृषि ज्ञान नहीं था। ऋग्वेद के पहले मंडल में उल्लेख मिलता है जिसमें छोटी छोटी नहरों अर्थात पुलिया का उल्लेख है। इसका मतलब लोग परिचित थे। कृषि के लिए चासनी, हल से बनी नाली को सीता, हल को लाघन, जुते हुए खेत को क्षेत्र, हलवाहे को किवास कहा गया। मतलब ऋग्वेद के पहले मंडल में कृषि का उल्लेख भी मिलता है। कृषि का ज्ञान तो नहीं था, ऐसा स्पष्ट होता है कि वो पशुचारण थे। वे क्या थे? पशुचारण थे। लेकिन फिर भी एक जगह आपको जिक्र मिलता है, मैंने आपको वही बताया आपको यहाँ पे कि एक जगह फिर भी जिक्र मिलता है। क्या जिक्र मिलता? कहां पे? ऋग्वेद के पहले मंडल में, ऋग्वेद के प्रथम मंडल में क्या मिलता है कि आर्यों को कृषि का ज्ञान था।
आर्यों को कृषि का ज्ञान था। हम कैसे कह सकते हैं कृषि का ज्ञान था? इसमें छोटी छोटी नहर अर्थात कुल्या का उल्लेख मिला है। कुल्या, कुल्या का मतलब क्या था यहां पे? छोटी छोटी नहर, छोटी छोटी नहर, कुल्या, छोटी छोटी नहर का जिक्र मिला। इसका मतलब कि लोग किससे, कृषि से परिचित थे। इसका मतलब क्या था? लोग कृषि से परिचित थे, यह स्पष्ट होता है। और वहां पर कुछ शब्द है जो मैं आपको यहां लिखना चाहूंगा। यहां पे कुछ शब्द हैं क्योंकि शब्द आपको लिखना जरूरी है। कृषि थे तो इसलिए यह लाइन आपको अब समझने के लिए ही था, जानना जरूरी था कि मैं पढ़ा रहा हूं, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए था। चहर्षणी ये पूछा जाता है, चहर्षणी का मतलब क्या था? कृषि के लिए चहर्षणी शब्द का प्रयोग हुआ था। सीता किसे कहते थे? हल से बनी नाली को सीता कहा जाता था। हल को लांघन कहते थे। अच्छा मैं लिख दूं क्या? चहर्षणी माने किसका? कृषि के लिए। कृषि के लिए चहर्षणी शब्द का प्रयोग करते थे। वहीं सीता हल से बनी नाली, हल से बनी नाली के लिए सीता शब्द का प्रयोग करते। लांघन क्या था? लांघन, हल के लिए लांघन शब्द का प्रयोग करते थे। अब क्षेत्र किसे कहते थे? जुते हुए खेत, जुते हुए खेत को लांघन कहते थे। कीवास किसे कहते थे? हलवाहे को। इस प्रकार हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने पढ़ा, हम लोगों ने समझा कि आर्यों की क्या-क्या स्थितियां थी, क्या-क्या चीजें हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण थी जो हम परीक्षा के लिए इकट्ठा कर सकते हैं। आप चाहे इसकी स्क्रीनशॉट कर लें अगर आप इसे हमारे साथ सेशन में पढ़ रहे हैं या इसे देख रहे हैं। अब हम इसके राजनीतिक संगठन की बात करते हैं। अब हम इसके राजनीतिक संगठन की बात करते हैं। आप लोग इसे लिख लीजिएगा।
क्या आप लोग लिख रहे हैं कि नहीं? सभी के इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं बार बार करूं, लिख लीजिएगा। नैतिक राजनैतिक संगठन, संगठन भी लिख सकते हैं, संगठन भी लिखा जा सकता है। अब ये भी लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा अध्ययन करेंगे और आप नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बना भी लीजिएगा। आर्य जब भारत आए ना तो विभिन्न प्रकार के जनों में विभाजित थे। मतलब जब भी जब आर्य भारत आए तो विभिन्न प्रकार के जनों में वो बटे हुए थे, विभाजित थे, जिनका प्रधान राजन या अन्य उपाधियां पुरभेत्ता माने दुर्गों को भेदक, जनस्य गोप्ता माने जनों का रक्षक। तो कुछ शब्दावलियां मैं यहाँ पे लिखूंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। कुछ शब्दावलियां हैं जो आपको सभी को पढ़नी लिखनी और जाननी जरूरी है। इसमें भारत जब आए तो विभिन्न जनों में विभाजित थे। प्रधान क्या होता था? राजन। माने जब आर्य भारत में आए, ध्यान दीजिए, जब आर्य भारत में आए तो विभिन्न जन में बटे हुए थे, जिनका प्रधान राजन होता था। अन्य उपाधियां जिसे हम पूर्वभेत्ता कहते थे, क्या कहते थे? पूर्वभेत्ता, माने दुर्ग को भेदने वाले को पूर्वभेत्ता कहते थे। जनस्य गोप्ता, जनस्य गोप्ता माने जनों का रक्षक। तो ये कुछ ऐसी शब्दावलियां जो परीक्षा में पूछ ले जाते हैं। राजनीतिक संगठन की सबसे छोटी इकाई कुल, यहां पर परीक्षा में पूछ लिया जाता है कुल का मतलब यहां पर क्या था? कुल, आप बताइए, मैंने बताया अभी कुल, ये राजनीतिक संगठन की सबसे छोटी इकाई कुल माने परिवार। कुल माने क्या था? परिवार। कुलप, कुलप क्या था? परिवार का मुखिया।
परिवार का मुखिया कुलप था। कई कुलों का जो समूह था वो ग्राम कहलाता था। ये क्या था? कुलों का समूह, कुलों का जो समूह था, कुलों का जो समूह था उसे ग्राम कहा जाता था। और ग्राम का जो मुखिया था उसे ग्रामीणी कहते। क्या कहते थे? ग्रामीणी। ये क्या था? ये ग्रामों का मुखिया था। ये क्या था? ग्राम का मुखिया। माने आर्यों की सबसे छोटी इकाई जन था, जिसका मतलब क्या था कि जन का मतलब परिवार था, जो राजनीतिक संगठन की सबसे छोटी इकाई थी। उसके बाद परिवार का मुखिया को हम कुलप कहते थे। और कई परिवारों को मिलाकर, कई कुलों को मिलाकर जो समूह बनता था उसे क्या कहते थे? ग्राम कहते थे। और ग्राम का जो मुखिया होता था उसे ग्रामीणी कहते थे। अब फिर आता है कि सर कई गांवों को मिलाकर क्या बनता था? कई गांवों को मिलाकर विष बनता था। क्या बनता था? विष। अगर यहां से आपके परीक्षा में सवाल आ जाए विष क्या था, तो क्या हो जाएगा? गांव का या ग्राम का जो समूह था, जो गांव का समूह था उसे विष कहते थे, जिसका मुखिया विषपति होता था। विषपति, विषपति माने विष का मुखिया, विष का मुखिया जो था वो विषपति कहलाता था। क्या कहलाता था? विषपति कहलाता। कई विष मिलकर कबीले बनाते थे, कई विष मिलकर कबीले बनाते थे, जिसका प्रधान राजन होता था। लिखना चाहते लिख लीजिएगा कि कई कबीले जो थे मिलकर, मतलब कई विष, सॉरी, कई विष मिलकर कबीले बनाते थे जिनका मुखिया राजन होता था।
राजा निरंकुश नहीं था। राजन पर सभा और समिति जैसी राजनीतिक संस्थाएं नियंत्रण रखती थी। तो ये आप लोग लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा। कई विष मिलकर जन अर्थात कबीले का निर्माण करते थे। मैंने कई विष मिलकर जन बनाते थे। मैंने कई विष, कई विष से जन बनता था या कबीला बनता था। और कबीले का मुखिया राजन, कबीले का मुखिया, कबीले का मुखिया राजन था। निरंकुश नहीं था राजन। इस पर सभा और समिति जैसी राजनीतिक संस्थाएं नियंत्रण रखती थी। आप चाहे तो इतना लिख लीजिएगा या आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, जो भी आपको सही लगे। अब कुछ और चीजें अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं जो आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। सभा क्या था? सभा थी, समिति थी। सभा क्या था? बोले सभा अगर पूछ लिया जाए तो वृद्ध जनों, ये कुलीन लोगों की संस्था थी। सभा क्या थी? वृद्धजन कुलीन लोगों की एक संस्था थी जिसमें स्त्री भाग नहीं लेती थी, जिसमें स्त्री जो है वो भाग नहीं लेती थी। एक समिति था। ये समिति क्या था? राजा के चुनाव में योगदान, राजा के चुनाव में योगदान तो सामान्य जन का ये प्रतिनिधित्व करती थी। विदत था। विदत क्या था? ईशान था। उसके बाद ईशान भी था, वो भी लिख दे रहा हूं मैं। विदत ऋग्वेद की सबसे प्राचीन संस्था थी। विदत ऋग्वेद की सबसे प्राचीन संस्था थी और उसके अध्यक्ष को ईशान कहते थे। उसके अध्यक्ष क्या कहते थे? ईशान कहते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। फिर स्पर्श इसमें आता है, बहुत इंपॉर्टेंट, मैं इसको लिख दे रहा हूं, गुप्तचर। स्पर्श क्या था उस समय? गुप्तचर थे। वाजपति था, इसमें एक वाजपति हुआ करता था। कोई बता सकता वाजपति क्या था? बताइए। चारागाह अधिकारी था। क्या था? चारागाह अधिकारी।
चारागाह अधिकारी था। राजा जो है कबीलों की समृद्धि के लिए यज्ञ आदि का अनुष्ठान करता। जो राजा था वो कबीलों के समृद्धि के लिए यज्ञ आदि का अनुष्ठान करता था या कराता था। कई बार पूछा जाता है कि बाली क्या था। बाली, बाली या बलि माने राजा को दिया जाने वाला उपहार, राजा को दिया जाने वाला जो उपहार था उसे बलि कहा जाता था। बाली कहीं कहीं लिखा गया। एक दसवां मंडल के बारे में मैंने पढ़ा हुआ था, आपने भी पढ़ा हुआ था। ऋग्वेद काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना दस राग के युद्ध था, माने दस राजाओं के युद्ध था, जो परुषणी जिसे रावी नदी कहा जाता है, आज का रावी तब का परुषणी नदी के तट पर भरतवंश त्रित्सु वंश के राजा सुदास और अन्य दस राजाओं के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में दोनों तरफ आर्य अनार्य शामिल थे। इस युद्ध में दोनों तरफ आर्य और अनार्य अनार्य दोनों शामिल थे। इस युद्ध का जो मुख्य कारण था, पुरोहित विश्वामित्र को हटाना था, जिन्होंने दस जनों को संगठित किया। जिन्होंने क्या किया था, दस जनों को संगठित किया गया तो उन्हें हटाने के नाते यह युद्ध हुआ था। और जो भरत वंश त्रिवंशों के राजा सुदास और अन्य दस राजाओं के बीच लड़ा गया युद्ध में भरत जन के नाम पर ही हमारे देश का नाम भारत पड़ा। माने भरत जन के नाम पर ही हमारे देश का नाम भारत पड़ा। तो यहां तक अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई संशय हो तो आप पूछ सकते हैं। दसराज जो दसराज के युद्ध में आर्य अनार्य दोनों थे। दस जन कौन कौन थे परीक्षा में पूछा जाता, दस जन लिखना है तो लिख लीजिएगा दस जन कौन थे। कई बार लोग पूछे थे सर दस जन कौन थे। पुरु, यदु, पुरु, यदु, अनु, द्रुहु, तुर्वस, आलीन, पकत, भनालस, विलासी और शिव, ये दस जन थे। और दूसरी तरफ भरत जन जिसके राजा सुदास थे, इनका निवास सरस्वती यमुना के बीच। सुदास द्वारा पुरोहित विश्वामित्र को हटाकर वशिष्ठ को पुरोहित बनाना ही इस दसराज युद्ध का सबसे बड़ा कारण था। ये कई बार परीक्षाओं में आती है, जब लिखित परीक्षा होती है जहां पे, वहां पर ये आपके लिए थोड़ी सी समस्या कर देती है, जबकि सबके निवास स्थान अलग-अलग थे।
एक छोटा सा लाइन मैंने डाला था इसके पहले, शायद आपको ध्यान होगा। यहाँ पे आर्यों की संस्कृति, इनकी सामाजिक दशा अगर हम देखें, माने आर्यों की जो सामाजिक दशा थी, या लिख सकते हैं कि ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक दशा, एक हेडिंग बना सकते हैं कि ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक दशा क्या थी। अगर आप चाहें तो हेडिंग बना के लिख लीजिए, वैसे मैं बोलता रहूंगा तो आप लिख सकते हैं। वैदिक कालीन सामाजिक दशा यहाँ पे नहीं है ना, एक मिनट, चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूं, वैदिक कालीन सामाजिक दशा, हेडिंग है ये, वैदिक कालीन, वैदिक कालीन सामाजिक दशा, सामाजिक दशा, ये हेडिंग है आपकी। माने ऋग्वैदिक कालीन समाज जो था पितृसत्तात्मक था, ये परीक्षा में पूछा था कैसा था, पितृसत्तात्मक था। परिवार में मुखिया का पूर्ण नियंत्रण होता था, परिवार में मुखिया का पूर्ण, पूरी तरह से नियंत्रण होता था। प्रथम मंडल में मिलता है कि एक पिता अपने पुत्रों को सौ गायों के बदले बेच देता है, एक पिता अपने पुत्रों को सौ गायों के बदले बेच देता है। तो यहां पर एक लाइन हम लोगों ने पढ़ा था, याद होगा, सतगाय। शायद आपको याद होगा सतगाय क्या था, याद करिए, मैंने बताया हुआ था, अगर लिखे होंगे तो आपको याद होगा। माने पहले मंडल में मिलता है कि एक पिता अपने पुत्र को सौ गायों के बदले बेच देता है, जिसे राजा हरिश्चंद्र, जिसे राजा हरिश्चंद्र मानव बलि के लिए खरीदता है, जिसे राजा हरिश्चंद्र मानव बलि के लिए खरीदता है। चूंकि कबीले की ताकत पुरुषों की संख्या पर मापी जाती है, मापी जाती थी, इसलिए पुत्र प्राप्ति की कामना की जाती थी, इसलिए उस समय पुत्र प्राप्ति की कामना की जाती थी। वैदिक काल की जो सामाजिक दशा थी उसमें महिलाओं की दशा बहुत ही निम्न थी। उन्हें पुरुषों के समान न राजनीतिक, न सामाजिक, न आर्थिक, न धार्मिक, न शैक्षिक अधिकार नहीं थे। माने ऋग्वैदिक काल में महिलाओं की दशा जो थी बहुत ही निम्न थी, इसमें पुरुषों के समान उन्हें कोई अधिकार नहीं थे, चाहे वो राजनीतिक हो, धार्मिक हो, सामाजिक हो, शैक्षिक हो, कोई भी अधिकार उन्हें नहीं था।
समाज में विधवा विवाह, बहु विवाह, दहेज प्रथा एवं नियोग प्रथा आदि का प्रचलन जोरों पर था। समाज में विधवा विवाह का, बहु विवाह, दहेज प्रथा और नियोग प्रथा का ही प्रचलन बहुत आया था। पर्दा प्रथा लिख सकते हैं तो लिख लीजिएगा, लेकिन पहले जान लीजिएगा नियोग प्रथा क्या थी। शायद आपके भी मन में आ रहा है नियोग प्रथा। तो नियोग प्रथा अपुत्र स्त्री, अपुत्र स्त्री अपने मृत पति के भाई या रक्त संबंधी के साथ अनुबंध विवाह करती थी। इसमें उत्पन्न पुत्र को क्षेत्रज कहा गया। इससे जो पुत्र प्राप्त होता था उसे क्षेत्रज कहा गया नियोग प्रथा में। माने इसमें क्या होता था, अपुत्र स्त्री अपने मित्र पति के भाई या उसके रक्त संबंधी के साथ अनुबंध विवाह करती थी, जिससे पुत्र पैदा होता तो उसे क्षेत्रज कहा गया। पर्दा प्रथा, बाल विवाह, सती प्रथा जैसी कुरीतियां ऋग्वैदिक काल में थी। पुनर्विवाह करने वाली औरत को पुनर्भू कहा जाता था। इससे उत्पन्न पुत्र को पुनर्भव कहा गया। लिख लीजिएगा, ये नोट्स में भी आपको मिल जाएगा। कन्या के विदाई के समय दिए जाने वाले उपहार को वहतु कहा गया, दहेज कहा गया। मुझे शायद इस लिखना चाहिए था ना, आ, ये सारे कॉन्सेप्ट मुझे लिख, चलिए मैं अब लेक्चर ही दे दे रहा हूँ, लिखने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, क्लासेस काफी लंबी हो गई है। ऋग्वेद में स्त्री को जायदस्तम कहा गया। स्त्री की गृह, स्त्री ही घर है, गृह है, वह गृहस्थी है, उसके बिना जीवन की कल्पना संभव नहीं है। यह कहा गया ऋग्वेद में कहा गया है, स्त्री जायदस्तम कहा गया। शिक्षा की बात की जाए तो गुरुकुल में शिक्षा मौखिक दी जाती थी, ठीक है। वैसे जब हम वेदों की बात करते हैं तो कई चीजें हमारे सामने भी आती हैं और आपने भी पढ़ा होगा। आकाश के देवता थे, अंतरिक्ष के देवता थे, पाताल के देवता थे, उनको भी लिखेंगे वैसे नोट्स में आपको मिल जाएंगे। अग्नि देवता तीनों में थे, अग्नि की आहुतियों द्वारा अपनी भावना देवताओं तक लोग पहुंचाते थे। औरस किसे कहते थे? वैद्य पुत्र को औरस कहते थे। कानीन किसे कहते थे? पिता के पास घर में रहने वाली कन्या से किसी पुरुष द्वारा गुप्त रूप से उत्पन्न होता था, उसे कालीन कहते थे। सहोदर, किसी पर पुरुष द्वारा गुप्त रूप से उत्पन्न पुत्र को सहोदर कहते थे। एक सवाल आता है कि ऋग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता कौन थे? क्या आपके भी मन में आता है ऋग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता? ऋग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता, आइए देखते हैं प्रमुख देवता कौन कौन से थे। सबसे पहला इंद्र। पहला कौन थे? इंद्र थे। ये सबसे प्रमुख देवताओं में से एक थे देवता इंद्र। ऋग्वेद के 250 सूक्तों में इंद्र की स्तुति की गई है। इंद्र को युद्ध का देवता, वृत्रासुर हत्ता, वर्षा का देवता, सोम को पान करने वाला सोपामा, पूर्भित दुर्गों को भेदने वाला, मधुवान दानी, सत्कृति माने 100 शक्तियों का स्वामी, वज्रधारी आदि कहा गया है। और यह भी कहा गया कि वज्र के निर्माणकर्ता वरिष्ठ ऋषि थे। वज्र के निर्माणकर्ता वरिष्ठ ऋषि थे। दूसरे जो देवता थे इसमें अग्नि थे। दूसरे जो देवता थे इंद्र के बाद अग्नि का ही नाम आता है। अग्नि का स्थान इंद्र के बाद आता है। 200 सूक्त ऋग्वेद का मंत्र अग्नि से शुरू होता है। देवताओं और मानव के बीच अग्नि माध्यम का कार्य करता था। अग्नि की उपाधियां अतिथि, पथकृता, गृहपति, हिरण्य दत्त माने सोने के दांत वाला आदि था।
तो वैदिक कालीन जो धार्मिक दशा थी उनमें अगर हम देखें तो कई चीजें मिलती हैं। वैसे जो वैदिक काल में घूमकर शिक्षा देते थे उन्हें चरक कहते थे, शायद आपको याद होगा। वैदिक छात्रों को सामूहिक रूप से माणवक कहा गया। नैष्ठिक छात्र जो थे संपूर्ण जीवन अध्ययन करते थे। कुर्माण जो छात्र थे शिक्षा के बाद गृहस्थ जीवन में जाते थे। ब्रह्मवादिनी छात्राएं संपूर्ण जीवन अध्ययन करते थे। प्रति अच्छा, विवाह क्या होता है उसमें दो तरह के विवाह होता था। अनुलोम उच्च वर्ग पुरुष निम्न वर्ग कन्या, प्रतिलोम निम्न वर्ग पुरुष उच्च वर्ण कन्या। तो ऋग्वैदिक काल में विवाह के दो तरह थे, अनुलोम और प्रतिलोम। अनुलोम माने उच्च वर्ग पुरुष निम्न वर्ग कन्या, प्रतिलोम ने निम्न वर्ग पुरुष उच्च वर्ग कन्या। तो वैदिक कालीन जो देवता हम लोग पढ़े थे उसमें हम ये देखा सबसे प्रमुख जो देवता थे वो कौन थे? इंद्र थे। उसके बाद अग्नि आते हैं, क्योंकि ऋग्वेद में कुल तैंतीस देवताओं का उल्लेख है। सभी देवता प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक थे जिन पर मानवीय गुण आरोपियन थे। उनमें भी अंतरिक्ष देवता थे, पृथ्वी के देवता थे, तो कई प्रकार देवता थे। इसके बाद तीसरे जो देवता थे वो वरुण थे, जिनका तीन सूक्तियों में, तीस सूक्तियों में नाम था। वरुण देवता की हम बात करें तो तीस सूक्तियां थे। इनका अन्य नाम जो था ऋत गोपा, ऋत नैतिक, नैतिक नियम का संरक्षक, पापियों को दंड देने वाला, पृथ्वी पर मौजूद जल स्वामी। वरुण को जिंद अवेस्ता में, जिंद अवेस्ता शुरुआत में जिक्र किया था, ईरान का ग्रंथ था, अहुर मजदा कहा गया है। माने वरुण को जिंद अवेस्ता में अहुर मजदा कहा गया है, सहस्त्र स्तंभों वाले भवन में रहने वाला। उसके बाद सोम है, उसके बाद पूषण है, ये भी परीक्षा में पूछे जाते हैं। सोम नौवां मंडल सोम को समर्पित है, इसे वनस्पतियों और औषधियों को स्वामी कहा गया। सोम एक शक्तिवर्धक पेय था। पूषण क्या था? पूषण ये पशुओं के देवता थे जो बाद में शूद्रों का देवता बन जाते हैं। इनके रथ को बकरे खींचते थे। बृहस्पति, पृथ्वी, बृहस्पति, पृथ्वी, देवियां, ये ऋग्वैदिक कालीन देवता थे। यज्ञ का देवता बृहस्पति को कहा जाता था, रात्रि की देवी पृथ्वी को कहा जाता था, और जिसमें हमने देखा कि कुछ देवियों का भी उल्लेख मिला है ऋग्वेद के काल में। आदित्य जो थी देवों की माता, अरण्यावी वन देवी, इला आहुति की देवी, पिशान वनस्पति की देवी थी। और आपको जानकर हैरानी होगी अप्सराओं और परियों का जिक्र भी ऋग्वैदिक काल में मिलता है। सबसे अधिक प्रसिद्ध एवं सुंदर वैदिक अप्सरा उर्वशी थी। सबसे अधिक प्रसिद्ध और सुंदर जो अप्सरा उर्वशी थी। तो यहां तक हम लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण चीजों को पढ़ा। उर्वशी लिख लीजिएगा, वैसे उर्वशी के बारे में मैंने ऊपर बता ही दिया। तो यहां पर हम लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण चीजें पढ़ लिया, देख लिया और जान लिया। अब हम अगर यहाँ पे देखें, जैसे शुरुआत में हम लोगों ने कुछ चीजें डिस्कस किया हुआ था। एक बात मैं आपको थोड़ा सा चीज मैं बताना चाहूंगा कि जो लोग अभी तक टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं ना, वो टेलीग्राम पर जुड़ जाएं। टेलीग्राम पर सर्च करेंगे दुर्गेश सर, जैसे आप दुर्गेश सर सर्च करेंगे ना, E-Learning With Durgesh आ जाएगा। उससे आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पर, कहीं भी देख रहे हैं, या E-Learning With Durgesh ऐप पर, आप इसे टेलीग्राम पर जरूर जुड़िएगा ताकि सभी क्लास के नोट्स, लिंक, वीडियो एक बार में एक ही जगह मिल जाए। और ऐप भी E-Learning With Durgesh का आप इंस्टॉल कर सकते हैं जो प्ले स्टोर पर है। और अगर नोट संबंधी जानकारी चाहिए ना, इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके सभी लोग जानकारी ले सकते हैं, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। शेयर जरूर करेगा वीडियो को सभी लोग। और एनसीईआरटी के सभी नोट्स हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। इसके अलावा आप एनसीईआरटी के नोट्स भी 6 से लेकर 12 तक किसी भी मीडियम में प्राप्त कर सकते हैं, जो यहाँ पर नंबर दिया गया है, शायद आपके काम आ जाए। ठीक, जो लोग भी लाइव देख रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे अगर मैं देखूं यहाँ पर, तो जो हमारा सामवेद था, अब सामवेद में भी कुछ महत्वपूर्ण चीजें हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि यहां से भी आपकी जो परीक्षा है सवाल पूछे जाते हैं और हम चाहते हैं जहां से भी सवाल है उन चीजों को आपको तैयार रखना होगा, सभी को जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं। इसमें सामवेद में इस राग और मंत्रों का वेद कहा जाता है, मंत्रों वाला वेद। इसमें पंद्रह सौ उनचास श्लोक है, पचहत्तर श्लोक को छोड़कर सभी ऋग्वेद से लिए गए हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
इसे भारतीय शास्त्रीय संगीत और नृत्य का मूल माना जाता है, माने भारतीय संगीत का जनक हम सामवेद को मानते हैं। इसमें ब्राह्मण, टांडे, कणविश और इसका उपवेद गंधर्ववेद संगीत है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से परीक्षा में सवाल आते हैं। आगे अगर हम देखें तो ये देखिए सामवेद आपका, यजुर्वेद। यजुर्वेद का मतलब होता है पूजा ज्ञान। इसके दो प्रकार हैं, कृष्ण काला या गहरा, शुक्ल श्वेत या चमकीला। माने इसके दो भाग हैं, पहला कृष्ण काला या गहरा, दूसरा शुक्ल श्वेत या चमकीला। कृष्ण के पास छंदों का एक अव्यवस्थित, अस्पष्ट, विविध संग्रह है। शुक्ल ने छंदों को व्यवस्थित और स्पष्ट किया है। यजुर्वेद आपके काम का होता है, स्क्रीनशॉट कर लीजिए। अथर्ववेद, अथर्ववेद ये अथर्वन माने तत्पुरुष समास है। ये भी पूछ लेता परीक्षा में, अथर्ववेद कौन सा समास है, तो तत्पुरुष समास है। इसे 20 कांडों पाठों में विभाजित है, जो 36 प्रपाठकों में विभाजित है, टूटा है। इसमें 730 सूक्त, 6000 मंत्र और 20 कांड है। इसे जादुई मंत्रों का वेद कहा जाता है, माने जादू टोने वाला वेद। कौन सा? जादू टोने वाला वेद कहा जाता है। ये जादू टोने वाला वेद ये कहा जाता है। परीक्षा में पूछे जाते हैं, चाहे आप लिखे चाहे ना लिखे, आपकी मर्जी। ये था वैदिक काल। उपनिषद क्या है ये भी देख लेते हैं यहाँ पर थोड़ा सा। इसे आमतौर पर वेदांत या वेद का अंत कहा जाता है। किसको? उपनिषद को। कुल 108 उपनिषद हैं, जिसमें बृहदारण्यक और छांदोग्य दो सबसे पुराने उपनिषद हैं। नवीनतम उपनिषद क्या है? मुक्ति का नया उपनिषद जो है मुक्ति का है, परीक्षा में पूछे जाते हैं। कठोपनिषद में नचिकेता और यम के संवाद का उल्लेख मिलता है, यह भी इंपॉर्टेंट है। ऐतरेय उपनिषद आत्मन, आत्मा और चेतना के निर्माण के बारे में बात करता। तो ये पीपीटी थी जिसको मुझे पढ़ाना था, लेकिन मैंने आपको लेक्चर के माध्यम से पढ़ाया और मैंने पूरी कोशिश की कि मैं पूरे लेक्चर को कवर कर दूं, आपका नोट्स भी बनकर तैयार हो जाए और आपकी सेशन और क्लास भी अच्छे से डिस्कस हो जाए। पुराण के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, यह बहुत विस्तृत है और इसमें 18 मुख्य पुराण है, 8 सहायक पुराण है, 18 सहायक पुराण भी है। इसमें 4 युगों का उल्लेख है, कृत, त्रेता, द्वापर और कलयुग। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे लिख सकते हैं। रामायण ये सबसे पुराना महाकाव्य है, इसे महर्षि वाल्मीकि ने लिखा है।
रामायण सबसे पुराना महाकाव्य से महर्षि वाल्मीकि ने इसे रत्नाकर के नाम से जाना जाता था। किसे? वाल्मीकि जी को। यह भी पूछा जाता है, जिसका प्रारंभ 6000 श्लोकों से हुआ है और अलग अलग समय में अनेक परिवर्तनों के बाद कुल 24,000 श्लोक हो चुके हैं रामायण में। महाभारत ये सबसे लंबा महाकाव्य है, इसमें महर्षि वेदव्यास ने लिखा था। इसमें 88 से श्लोक से हुआ था और अंतिम में एक लाख श्लोक एक लाख श्लोक हो गए श्लोक हो गए थे। शांति पर्व भारतीय महाकाव्य महाभारत की 18 पुस्तकों में से बारहवां है। शांति पर्व बहुत ज्यादा परीक्षा में पूछा जाता है। इस प्रकार हम लोगों ने वैदिक काल पढ़ लिया। वैदिक काल में धर्म है, अब धर्म हो गया हमारा ये वैदिक काल के 10 अवतार। अच्छा, ये उत्तर वैदिक काल आ गया, रुक जाइए। अच्छा, उत्तर वैदिक काल अभी नीचे है, एक मिनट रुकिएगा आप लोग, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे धर्म। चलिए, आप लोग लंबी क्लास हो गई आज ना। अगर मैं धर्म की बात करें तो इंद्र बिजली, गरज, तूफान और बारिश के देवता है, ऊपर मैंने भी पढ़ाया लेक्चर के माध्यम। ऋग्वेद में इंद्र की स्तुति 250 300 बार भी कहीं कहीं आपको मिल जाएगी, जैसा कि मैंने भी बताया था ऊपर। उन्होंने हल को भगवान के रूप में भी जाना जाता है, उन्हें हल के भगवान के रूप में भी इंद्र को जाना जाता है। रुद्र संहार के देवता है, रोगों से मुक्ति दिलाने के लिए इनकी पूजा की जाती है। वरुण जल और नैतिकता के देवता हैं, अभी ऊपर हम लोगों ने डिस्कस किया। उन्होंने लौकिक व्यवस्था और नियमों को बनाया। अन्य देवता वायु के देवता, वायु के देवता सूर्य, जीवन के स्रोत के देवता है, आदिति देवताओं की माता, अग्नि, अग्नि के देवता, पूषण शूद्रों के देवता, ऊपर मैंने लिखा था अभी, उषा भोर की देवी, विष्णु सूर्य का एक रूप है, मारुत पवन के देवता, प्रजापति या आदि पुरुष सर्वोच्च ईश्वर है। स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। धर्म में देखिए, पुराणों के अनुसार जल में डूबी पृथ्वी को बचाने के लिए भगवान विष्णु ने किसका धारण किया था? वराह का रूप धारण किया था। वराह सुअर हिंदू भगवान विष्णु के 10 अवतारों में से तीसरा है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार सुअर बलिदान के सभी पहलू का प्रतीक है, बलिदान के सभी पहलू का प्रतीक है। भगवान विष्णु के 10 अवतार ये परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। पहला अवतार मत्स्य मछली, दूसरा कर्म कछुआ, तीसरा वराह सुअर, चौथा नरसिंह मनुष्य, पांचवा वामन बौना, छठा अवतार परशुराम एग्रीमैन एंग्री मैन, भगवान राम परफेक्ट मैन, आठवां पुरुष भगवान कृष्ण दिव्य राजनेता, नौवां गौतम बुद्ध एशिया का प्रकाश पुंज, इन्हें उपनाम है जो। दसवां अवतार कल्कि पराक्रमी योद्धा। बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में सवाल आते हैं, आप इसे लिख सकते हैं, आप इसकी स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। प्राचीन नदियों के नाम जो बाद में बदले हैं। प्राचीन नाम इंडस सिंधु को, झेलम वितस्ता, चिनाब अस्कनी, रावी पुरुषणी, ब्यास विपाशा, सतलज सुत्रदी, घाघर का सरस्वती, कृष्णा कृष्णावेणी, नर्मदा का नामादे, लूनी का सागरमती, बेतवा का वेत्रवती, चंबल का चर्मकवती, कंडक का सदानीरा, कोशी का कौशिकी, घाघरा का करनाली, काबुल का कुंभा और स्वात का स्वास्तु। तो आप इन नदियों के नाम लिख ले सकते हैं, प्राचीन और वर्तमान नाम ये परीक्षा में पूछे जाते हैं, मिलान करने के लिए कोट वाले आदि तरह से ये परीक्षा में आते हैं। महत्वपूर्ण बिंदु क्या था, यहाँ से एक बार हम लोग देख लेते हैं। ऋग्वैदिक नियम और उनके अर्थ। अवेस्ता ईरानी भाषा में सबसे पुराना पाठ। नदी त्राणा सरस्वती नदी का दूसरा नाम। दास या दस्यु आर्यन प्रवास के दौरान भारत के जो मूल निवासी को दास या दस्यु कहा गया। अब यहीं से अगला जो टॉपिक है उत्तर वैदिक काल शुरू हो जाता है, जो हम लोग क्या करेंगे अगले सेशन में, अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, आगे की सीरीज में पढ़ेंगे। अभी तक आज का सेशन जो था वैदिक काल था। अब इसकी आप नोट्स बना लीजिएगा, इसकी पूरी वीडियो अपने पास रख लीजिएगा। फिर भी अगर आपके पास कोई प्रश्न कोई सवाल हो वीडियो में कमेंट छोड़ दीजिएगा, हम आपके सवालों का जवाब दे लेंगे। लेकिन अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाई कर रखिएगा। मेरे द्वारा सभी क्लासेस आप सभी के लिए निःशुल्क देश हित में राष्ट्र उपलब्ध है। आप अपनी तैयारी इस तरह से करते रहिएगा। मेरी शुभकामनाएं सबके साथ है, आप लोग अपना बेस्ट और बेहतर देते रहिएगा, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। उसके बाद ये पूरी सीरीज खत्म हो जाएगी। हम बीच बीच में कुछ टॉपिक जो छूट जाते हैं उनको जोड़ने वाले टॉपिक हम लेकर आएंगे, अंतर टाइप का होता है जो आपकी लिखित परीक्षा के लिए उपयोगी होगा, रिटर्न एग्जाम के लिए, तो उसको हम बीच में ऐड, लास्ट में वीडियो जब पूरा सेशन स्लाइड खत्म हो जाएगा उस स्लाइड में जोड़ देंगे। फिर इसके एमसीक्यू सीरीज भी लेकर आएंगे और हम प्रश्नों की संख्या भी आपको देते रहेंगे, ताकि किस तरह से प्रश्न भी परीक्षा में पूछे जाते हैं उस तरह से सवाल भी हम आपसे पूछने का प्रयास करेंगे। वैसे इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने सभी मित्रों को शेयर करिएगा और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक जहां भी चाहें लोगों तक तो पहुंचा दीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत आभार, thank you, bye bye. मिलते हैं उत्तर वैदिक काल के साथ, ऋग्वैदिक का उत्तर वैदिक युग मतलब अगला जो चरण है, ठीक है, जो एक हजार से लेकर छह सौ ईसा पूर्व तक है। जय हिंद, जय भारत, thank you आप सभी का।